असलामरेकूम एविवन कैसे हैं आप सब आई होप सब ठीक ठाक होंगे मसे में होंगे तो जी आज आपके लिए लेकर आई हूँ दराज हौल की एक बहुत ही मसे की वीडियो जैसे कि आप सब जानते हैं दराज बारबर सेल लगी हुई थी और इसमें मैंने ये सब इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा प्रैसिस भी मैं आप लोगों को साथ साथ बताऊंगी और इसके साथ ही साथ आप लोगों ने वीडियो को एंड तक देखना है एंड मैं आपको बताऊंगी कौन सी चीज मुझे कितनी पसंद आई है तो यह जिसके साथ बहुत बहुत लगों करते हैं और यह बाली थी इसको भी अपने उपन करके देखते हैं ठीक है अचा अचा सबसे चिपाज जो मुझे इन केंडल्स की लगी थी न वह यह ती कि एक ग्लास के अंदर थी ठीक है जिस वज़ज़ से कोई भी इनकी कर लिया है और यह है जी वनीला फ्लेवर में और यह आ गई हमारी दोनों कैंडल्स तुझी बहुत ही क्यूट लग रही थी बहुत ही प्यारी लग रही थी इनको तो मैं अपनी वैनिटी पे रखूं इनको आन करके देखा तो इनकी स्मेल काफी जादा लाइट सी मीठी सी मुझे वैसे परसनली लवेंडर की जादा अची स्मेल लगी है ठीक है प्राइस पिन की काफी जादा रीजनेबल है जो के 375 प्रोपीस और इसके साथ ही साथ इनके डिलिवरी भी बिल्कुल फ्री है तो चलें जी चलते हैं नेक्स पार्शल की तरफ नेक्स हमारे पास आग लगा देखे तो इसलिए मैंने यह मंगवाए और यार यह वाके में ही इतने प्यारे हैं लाइक इनके यह जो पॉट्स है ना नीचे यह सिरामी के बने हुए हैं काफी ज़ादा आपने देखी हूँगे उदेरास पे होते हैं जो के प्लास्टिक के पॉट्स होते हैं वो इ तिनी रीजनेबल है जो के 350 रूपीस लेकिन डिलिवरी इनकी फ्री नहीं है और जी चलते हैं अपने नेक्स पार्शल की तरफ तो जी इसको करते हैं अच्छा इसको हाथ लगाकर मुझे थोड़ थोड़ आइडिया हो रहा था कि इसमें क्या होगा एंड येस आम राइट इस की 199 रूपीस तो चलते हैं अपने नेक्स पार्शल की तरफ अच्छा इस पार्शल को हाथ लगा कि मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं था हो रहा कि इसमें क्या होगा लाइक इतना पतला सा ये लग रहा था इसमें क्या ही हो सकता है एंड येस इसमें से निकले हैं वो जिनका मुझे बहुत विसबरी से इंतजार था लैकि इतने प्यारे लग रहे थे नहीं जब मैंने इनको दरास पे देखा था एंड अभी इनकी हालत देखें मुझे कुछ औजीब से ही लग रहे थे लेकिन जब मैंने इनको खोला है तो मुझे ये बहुत ही ज्यादा प्य इतनी लेट हुई है यह शिप होना था चाइना से जिस वज़ा से इसके डिलिवरी में काफी टाइम लग गया मेरा और यह हमारे पस फ्लॉर्स जो के हैं वाइट कलर में यह भी सेम उनी वॉयलेट फ्लॉर्स की तरह है तो मैंने सोचा था कि मैं यह दो बंजीस मंगा लेती औ और इन दोनों को कठा करके एक ही वाज में लगा दूंगे क्योंकि मुझे आइडिया था कि एक बुके का जो है वाल्यूम वह काफी काम होगा तो इसको भी अब हम रख देते हैं साइट पे चलते हैं अपने नेक्स पार्शल की तरफ तो जी टान टान यह आ गया है हमारे प बनी प्लांट तो दिखाती हूँ मैं आपको यह वान बय वन सारे सबसे पहले जी यह मनी प्लांट आगया है जो कि यह इतना क्यूट मुझे लगा ना सबसे जादा मुझे यह वाला प्लांट पसंदा है यह मनी प्लांट लाइक इतना ओरिजिनल लग रहा था देखने में second ये वाला वाज है जो ये वाला वाज जो जो ये थोड़ा सा बेंड हुआ था एक जगा से बट ओके है और third ये वाला वाज है इसकी finishing काफी ज़ादा नीड थी इसकी price है 199 rupees and जो second हमारा ये वाला वाज था इसकी price थी 250 something and जो ये मनी प्लांट है इसकी प्राइस थी 239 रूपीस प्राइस इन सब की ही काफी ज्यादा रीजनेबल है और इसके साथ इसाथ डिलिवरी भी फ्री थी तो ये है हमारा नेक्स पार्सल इसको भी अब हम लोग ओपन करके देखते हैं देखने में तो ये काफी बड़ा सा अब आप लोग देख सकते हैं ये इसका मेटल का फ्रेम है ठीक है गोल्डन कलर का और इसके फिनिशिंग बहुत ही ज्यादा नीड थी और ये है जी इसके अंदर रखने वाली इसकी ट्रेज जो के देखने में वैसे ग्लास की लगती है लेकिन ये ग्लास की है नहीं ये एक इसके इलावा मेक-अप और्गनाईजर के तोर पे बी इस्तमाल कर सकते हैं तो चलते हैं जी अपने नेक्स पार्सल की तरफ से नेक्स आगया है हमार पस ये काफी बिग साइस का बौक्स तो जी काफी मुझे सिस्पेंस हो रहा था इसमें क्या होगा क्योंकि बिलकूल भी म third हमारे पासा आग islands सबस्से पहले मैं बात करती चलो इन들 जो काफी जादा लंबे होते तर इसके मैंने दो बंजीज माँ थे ठीके क्योंकि एका वालिम काफी कम लगता हैं citrus और 2 लक्राइज साथ बहुत ही जादा प्यार saben लगें already compete और मुझसे बिल्कुल भी सबरना हुआ है इसलिए मैंने इनको इस वाज में भी लगा दिया और लाइक कमाल यार यह बुखत ही ज्यादा खुबसूरत लग रहे हैं इनकी प्राइस है 299 रूपीज पर बुके की ठीक है मैंने यहां पर यह दो यूज की है यह देन मैंने यह बाइस में अकेले भी किसी भी वाज में लगा सकती हो इसके लावा किसी फ्लॉर्स के साथ यूज कर सकती हूए मैंने बसे कर लाए थी कि जो थोड़े फ्लॉर्स हो तो मैं इनको मिक्स करके इस क्रास के साथ लगा दू ठीक है तो इसकी प्राइस ए 119 रूपीज धें हमार भी सबर ना हुआ और मैंने अपने ये वाले फ्लॉर्ज भी इस फॉस के अंदर लगा दिये देखने के लिए के लाइक ही किस तरह के लगेंगे एंड लाइक यार ये बहुत ही जादा क्यूट लग रहे थे नेक्स ही हमारा पस ही वाला पार्सल आ गया हमारा इसको भी अब हम लोग ओपन करके देखते हैं किसके अंदर क्या होगा एंड ओके मुझे बिल्कुल पता लग चुका है इसमें से क्या निकलेगा इसमें से निकले हैं ये वाले मसाला बॉक्स जो के स्टोरेज जार्स के तोर पर यूस किये जाते हैं इनका साइज है 200 ml प्राइस इनकी बहु नेक्स जी हमारे पर आ गया है ये वाला बॉक्स काफ़ी बड़ा सा बिक साइस में लग रहा था मुझे थोड़ए थोड़ा आईडिया हो चुका था किइस के अंदर से क्या निकलने वाला है एंड यैस निकले हैं हमारे मोड स्टोरेज बॉक्स इसमें जो के डिफरेंट सा कॉलिटी यह जो स्मॉल है यह बहुत ही मीनी से थे क्यूट से इनका साइज था 100 अब मैं यहाँ पे आपको यह और इस करके दिखाती हूँ यार यह सब रखे हुए साथ में कितने प्यारे लग रहे थे इनके अधर में अपने सारे मसाले वगारों को और इस करूंगी नेक्स् सामना फरहीन और यार यह बहुत ही कॉपरेटिव सेलर थी ठीक है इनके पास यह वाले स्टिकर अवेलेबल थे जिनमें मसालों के और दालों के सबके नाम लिके हुए थे एक लिस्ट में 35 स्टिकर्स होते हैं और एक लिस्ट की प्राइस थी 340 रुपीज ठीक है यह राउं ताकि ऐसी अची अची वीडियोस आप लोगों को देखने के लिए मिलती रहा करें और कमेंट्स में मुझे आपने लास्मी बताना है नेक्स्ट आप लोग किस चीज की वीडियो देखना पसंद करेंगे तो जी चलते हैं अपने रेटिंग सेग्मेंट की तरफ ताकि आप को आइडिया हो जाए कि कौनजी चीज कितनी अची है और आपको बाय करनी चाहिए याने झाल